सो वेल गाइस वो चीज़ फाइनली आ चुकी है जिसका हम लोग काफ़ी टाइम से इंतजार था and free to play players के अब मजे होने वाले हैं because आप लोग यहाँ पे विदाउट स्पेंडिंग एनी मनी खरीद सकते हैं बहुत ही ओपी ओपी स्किन्स एंड यहाँ पे सीनरी। सो वेल गाइस स्वागत है आप सभी का clash of clans के एक और नए वीडियो में। तो आज हमारे summer update की लास्ट स्नीक पीक है। सबसे पहली चीज़ जो रिवील हुई है गाइस वो यहाँ पे बेसिकली हमारा एक नया ट्रूप। तो हमने जो यहाँ पे अपने वीडियो में बात की थी गाइस, यहाँ पे वार्डन की छड़ी जैसी हमें दिख रही है, विच की छड़ी जैसे, तो वार्डन और विच में से दोनों में से किसी इसका मतलब कनेक्शन था। लेकिन गाइस ये तो क्वाइट लिटरली यार मतलब वार्डन का ही मिनी वार्डन वर्जन लग रहा है एंड ये इसको मिनी वार्डन बोलना बिल्कुल सही रहेगा यार। ये एक तरह से हमारा न्यू वार्डन है but as a troop. So मुझे काफ़ी बढ़िया लगा इसका गेम प्ले वगैरह भी आप देखे होगे, काफ़ी सही है। एंड चलिए इसके स्टैट्स देख लेते हैं, फिर हम लोग अपनी जो सीनरी वगैरह आ रही है न्यू उसके बारे में बात करेंगे एंड उसका प्रीव्यू देंगे आपको। सो ये है गाइस नया अपना अपेरेंटिन्स वार्डन, आई होप मैंने सही प्रोनाउंस किया हो। तो वेल गाइस इसके आप डैमेज पर सेकंड देख सकते हैं, हिट पॉइंट्स भी आप देख सकते हैं, काफ़ी ठीक ठाक है। uh, ये जो अपना सुपर हॉग राइडर है उससे काफ़ी मिलते जुलते इसके हिट पॉइंट्स वगैरह हैं। लेकिन इसका एक स्पेशल आप एबिलिटी देखो, इसका जो ऑरा है ना बेसिकली वो यहाँ पे थर्टी परसेंट इंक्रीज हो गया है लेवल फोर पे। और ये ऑरा बेसिकली जैसे अपना ग्रैंड वार्डन के पास होता है ये उसके पास भी होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो despite his grand ambitions apprentice warden is still just a student, supports troops with magical life aura, वही सेम जो अपने वार्डन के पास है, तो वैसे कुछ काम करता है। सो मेरे को तो काफी ठीक लगा। वेल आप लोग इसके ऊपर अपने ओपिनियन कमेंट सेक्शन में जरूर देना। तो वेल गाइस हमारे गेम में finally free to play players के लिए कुछ आ ही रहा है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ मैं हर सीजन गोल्ड पास वगैरह एकदम फ्री में खरीदता हूँ। अगर आपको जानना है कैसे तो इस पार्ट को पूरा जरूर देखना। गेम्स तो हम सभी लोग खेलते हैं, लेकिन गाइस आपको मैं आज दिखाने वाला हूं कैसे मैं गेम्स खेल के पैसे अर्न करता हूं एंड इन्हीं पैसों को मैं गोल्ड पास सीनरी खरीदने के लिए यूज भी करता हूं। सबसे पहले इस ऐप का विड्रॉल प्रूफ देख लीजिए, कितना आसान है। एक क्लिक में बैंक यूपीआई कहीं पर भी रिडीम हो सकता है। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो इसी ऐप से आप रिडीम कोड भी बना सकते हो। बाकी डिस्क्रिप्शन के लिंक से डाउनलोड करने पर आपको यहाँ पे मिलेंगे पाँच सौ पचास रुपए बोनस के। बोनस कैसे मिलेगा, डिस्क्रिप्शन के लिंक से डाउनलोड करना है, विंजो पे आके कोई भी एक गेम खेल लेना है एंड आपको भाई आपका बोनस मिल जाएगा। विंजो पे ओवर हंड्रेड गेम्स हैं जो आप डेली खेलते हो, कैरम, लूडो, रमी वगैरह। आपको मैं खेल के भी दिखा देता हूँ यहाँ पे, ये सबवे सफर है। एंड गाइस ऐसी यहाँ पे बहुत सारे टाइम पास गेम है जो आप डे टू लाइफ में खेलते रहते हो। तो भाई यहाँ पे वो सारे गेम्स आप फ्री में भी खेल सकते हो और भाई मतलब जो बोनस में आपको पैसे मिले उनको भी यूज कर सकते हो। मतलब एक तरह से विंजो पे भाई ओवर हंड्रेड गेम्स है जिन्हें आप खेल सकते हो। एक तरह से एक ऐप के अंदर हंड्रेड गेम्स है और उन्हें खेलने के आपको पैसे भी मिल रहे हैं। तो भाई इससे अच्छा और क्या ही हो सकता है। और अगर आपके पास यहाँ पे बैंक यूपीआई नहीं है तो यहीं पे आप रिडीम कोड ही बना सकते हो गेम्स के लिए। बाकी लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से डाउनलोड करने पर आपको मिलेंगे पाँच सौ पचास रुपए bonus. So go and download WinZO now. So well guys चलिए बात करते हैं उन फ्री स्किन्स एंड यहाँ पे जो अपने क्लैन वाली मेडल से हम लोग सीनरी स्किन सब जो खरीद सकते हैं वो सब का क्या सीन है।
तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं बेसिकली यहाँ पे चार न्यू स्किन्स आ रही हैं जो कि अब लीग स्किन्स के नाम से आएंगी एंड ये आपको शॉप के अंदर देखने को मिल जाएंगी बिल्कुल फ्री में। फ्री से मेरा मतलब है यार देखो आपको अपने खुद के पैसे नहीं खर्च करने, गेम की करेंसी यूज कर सकते हो जो अपने league medals होते हैं। तो मेरे ओपिनियन में तो यार फ्री टू प्ले प्लेयर्स के लिए है, तो इसको मैं फ्री बोलना चाहूंगा एंड I hope आप लोग समझ पा रहे हो मैं इसे फ्री क्यों बोल रहा हूँ। अब वेल गाइस इसके साथ ही हमें एक सीनरी भी मिल रही है जिसका नाम है war arena scenery. And भाई ये सीनरी ना बिल्कुल भी ऐसा लग नहीं रहा है इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ किया गया है, एकदम बिल्कुल यार जो पैसों वाली सीनरी आती है मुझे उससे भी एपिक लग रही है। सो यार ये सीनरी में तो मैं कुछ भी नहीं निकालूंगा खमियाँ, बहुत ही बढ़िया है। I think अभी तक की one of the best sceneries में एक है और ये बेसिकली वॉर सीनरी है। सो ये वॉर की है तो वो एक चीज़ है बस कि वॉर में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। एंड बेसिकली अब गाइस बात करते हैं स्किन्स के बारे में। जो स्किन्स आ रही हैं वो उनका प्रीव्यू अगर आपको मैं दिखा देता हूँ, चलिए। तो भाई जो स्किन्स आ रही हैं न्यू, उनका प्रीव्यू अपने स्क्रीन पर अभी देखेंगे। पहली स्किन जो आ रही है गाइस league king, ये लेजेंडरी लेवल की स्किन है, ठीक है। तो आपको लेजेंडरी लेवल की स्किन अब मिल रही है एकदम फ्री में, एकदम फ्री नहीं मतलब एक तरह से फ्री टू प्ले प्लेयर्स के लिए आप लोग इन्हें शॉप से खरीद सकते हो without spending any real money. अब गाइस इसके बाद अगर हम देखें, और बेसिकली आप लोग यहाँ पे लीग शॉप में जो मेडल्स मिलते हैं ना, उनको आप लोग बेसिकली सिर्फ और सिर्फ मेहनत से ला सकते हो, ना कि उन्हें भाई कहीं से जेम्स तरह खरीद सकते हो वगैरह वगैरह। तो ये सिर्फ मेहनत पर डिपेंड करेगा, आप इन्हें तभी गेन कर पाओगे, ठीक है, अगर आपके पास लीग, league medals ज़्यादा हैं। तो league king ऐसा दिखता है गाइस। सेकंड हम बात करें हमारी league queen, I think यार चारों स्क्रीन में league queen मुझे यहाँ पे थोड़ी यूनिक लगी एंड मुझे पर्सनली ये थोड़ी कम पसंद आई। एंड आप लोगों को कौन ज़्यादा पसंद आई कमेंट्स में जरूर बताना। इनके सभी के मैं रिव्यू भी लाऊंगा इसी चैनल पे, और साथ ही मैं इनका इनमें से बेस्ट कौन सी है, जिस अगर आपको एक लेनी है तो कौन सी पिक करना है वो भी आपको मैं बताऊंगा। कल हम लोग आएंगे इसके ऊपर वीडियो। एंड ये अपना League Warden है, one of my favourite I guess. And basically मेरा फेवरेट जो है ना गाइस वो है यहाँ पे league king, सेकंड पे मेरा League Warden है, because आप देखो league king जो है कितना कूल लग रहा है। इसके पास जो ये पूरा टाइटन वाला इफेक्ट है पूरे इसके इसमें, मतलब पूरा जो इसकी टाइटन, हमारी टाइटन लीग जो होती है ना, वैसा वाला पूरा इसका भाई इसके पास शील्ड वगैरह है और पूरा फेस का कवर है। ये कुछ अलग ही भाई फील दे रहा है, कोई ऐसे समुराई टाइप की फील दे रहा है, मुझे काफ़ी सही लगा ये। एंड बेसिकली ये वाला वार्डन भी ठीक ठाक था। आप लोग क्या लगता है भाई इनमें से ये स्किन जो है क्या ये वर्थ it है? इन माय ओपिनियन बिल्कुल वर्थ it है यार, because यार बहुत सारी स्किन जो कि लेजेंडरी स्किन है वो इससे भी बेकार है, जो कि पैसों में आ चुकी हैं नौ सौ रुपये में। सो I think यार इन्होंने बहुत अच्छा काम किया। एंड लीग शॉप में मतलब आ रही है, इसका मतलब ये नहीं कुछ भी उठा कर डाल दिया, सच में बहुत ही एपिक लग रही है मुझे तो। एंड ये वो शुरुआत है गाइस, वेट करो, बहुत कुछ आने वाला फ्री टू प्ले प्लेयर्स के लिए। So finally clash of clans यार अब थोड़ा फ्री टू प्ले प्लेयर्स के लिए भी सोच रही है, जो कि देखकर बहुत अच्छा लगा। और आपको इस वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेशन मिली है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसी डेली clash of clans के अमेजिंग वीडियोस के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए कीप क्लैशिंग, पीस आउट।